जय श्री कृष्णा, राधे राधे दोस्तों। प्रतिदिन की तरह आज मैं फिर से आप लोगों के लिए वृंदावन के बांके बिहारी जी की अद्भुत लीला कथा लेकर आई हूँ। आशा करती हूँ आज की यह लीला कथा आप लोगों को बहुत अच्छी लगेगी और आपके दिल को स्पर्श करेगी। यह घटना घटी है आगरा की रहने वाली आरती जी के साथ में। आरती जी बचपन से ही कृष्ण जी की अनन्य भक्त थी। बचपन से ही कृष्ण भगवान का भजन करती थी, भक्ति करती थी। भक्ति करते करते बड़ी हो गई। भगवान की कृपा से उसका विवाह भी श्री वृंदावन धाम में एक अच्छे घर में हो गया। विवाह होकर पहली बार वृंदावन नगर आई, पर नई दुल्हन होने की वजह से कहीं न जा सकी और पग फेरे के लिए अपने मायके चली गई। और वह दिन भी आया जब उसका पति लेने उसे मायके आ गया। अपने पति के साथ फिर वह वृंदावन पहुंच गई। पहुंचते पहुंचते उसे शाम हो गई। पति वृंदावन में यमुना किनारे रुककर कहने लगा, शाम का समय है, मैं यमुना जी में स्नान करके अभी आता हूँ। तुम इस पेड़ के नीचे बैठ जाओ और सामान की देखरेख करना। मैं थोड़े ही समय में आ जाऊंगा, यहीं सामने ही हूँ, कुछ लगे तो मुझे आवाज दे देना। इतना कहकर पति चला गया और वह वहीं बैठी रही। अब एक हाथ लंबा घूंघट निकाल रखा था, क्योंकि गांव है, ससुराल है, और वह वहीं बैठ गई। मन ही मन विचार करने लगी कि देखो ठाकुर जी की कितनी कृपा है, उन्हें मैं बचपन से भजा और उनकी कृपा मेरा विवाह श्री वृंदावन धाम में ही हो गया। मैं इतने वर्षों से ठाकुर जी को मानती हूँ, परंतु अब तक उनसे कोई रिश्ता नहीं जोड़ा। फिर सोचती है, ठाकुर जी की उम्र क्या होगी, लगभग पंद्रह वर्ष के होंगे। मेरे पति बीस वर्ष के हैं, उनसे थोड़े से छोटे हैं, इसलिए मेरे पति के छोटे भाई की तरह हुए और मेरे देवर की तरह। तो आज से ठाकुर जी मेरे देवर हुए। अब तो ठाकुर जी से नया संबंध जोड़कर बड़ी प्रसन्न हुई और मन ही मन ठाकुर जी से कहने लगी, ठाकुर जी, आज से मैं तुम्हारी भाभी और तुम मेरे देवर हो गए। अब वो समय आ गया जब तुम मुझे भाभी भाभी कहकर पुकारोगे। इतना सोच ही रही थी कि तभी एक दस पंद्रह वर्ष का बालक आया और उससे बोलने लगा, भाभी भाभी। आरती अचानक अपने भाव से बाहर आई और सोचने लगी, वृंदावन में तो मैं नई हूँ, ये भाभी भाभी कहकर कौन बुला रहा है? नई थी इसलिए घूंघट उठाकर नहीं देखा कि गांव के किसी बड़े बूढ़े ने देख लिया तो बड़ी बदनामी होगी। अब वह बालक बार बार कहता रहा, पर आरती कोई उत्तर नहीं देती। बालक पास आया और बोला, भाभी निक अपना चेहरा तो दिखाई दे। अब वह अपना घूंघट जोर से पकड़कर बैठ गई कि कहीं घूंघट उठाकर देख न ले। लेकिन उस बालक ने जबरदस्ती घूंघट उठाकर चेहरा देखा और भाग गया। थोड़ी देर में उसका पति आ गया। उसने सारी बात अपने पति से कही। पति ने कहा, तुमने आवाज क्यों नहीं दी? तभी आरती बोली, वह तो इतने में ही भाग गया था। पति बोला, चिंता मत करो, वृंदावन बहुत बड़ा थोड़ा ही है, कभी किसी गली में खेलता मिल गया तो उसकी हड्डी पसली एक कर दूंगा, फिर कभी ऐसा नहीं कर सकेगा। तुम्हें जहां भी दिखे मुझे जरूर बताना। फिर दोनों घर गए। कुछ दिन बाद उसकी सास ने अपने बेटे से कहा, बेटा देख, तेरा विवाह हो गया है, बहू मायके से भी आ गई, पर तुम दोनों ने अभी तक बांके बिहारी जी के दर्शन नहीं किए। कल जाकर बहू को दर्शन करा लाना। अब आरती के तो ऐसा लग रहा था मानो उसे क्या मिल गया। अब वह ठाकुर जी के दर्शन करेगी। बचपन से जिस चीज की चाह थी उसको मिल गई। अब अगले दिन दोनों पति पत्नी ठाकुर जी के दर्शन के लिए मंदिर जाते हैं। मंदिर में बहुत भीड़ थी। आरती के पति ने कहा, देखो तुम स्त्रियों के साथ जाकर दर्शन करो, मैं भी अभी आता हूँ। अब वह आगे गई पर घूंघट नहीं उठाती। उसे डर लगता कोई बड़ा बूढ़ा देखेगा तो क्या कहेगा, नई बहू बिना घूंघट घूम रही है।
बहुत देर हो गई। पीछे से पति ने आकर कहा, अरे बावली, बिहारी जी के सामने घूंघट काहे नाए खोले? घूंघट नाए खोलेगी तो दर्शन कैसे करेगी? अब उसने अपना घूंघट उठाया और जो ही बांके बिहारी जी की ओर देखा, बांके बिहारी जी की जगह वही बालक मुस्कुराता हुआ दिखाई दिया। तो एकदम से चिल्लाने लगी, सुनिए, जल्दी आओ, जल्दी आओ। पति पीछे से भागा भागा आया और बोला, क्या हुआ? आरती ने बोला, उस दिन जो मुझे भाभी भाभी कहकर भागा था वह बालक मिल गया। पति ने कहा, कहाँ है, अभी देखता हूँ उसे। तो ठाकुर जी की ओर इशारा करके बोली, ये रहा, आपके सामने ही तो है। उसके पति ने ज्यों देखा तो अवाक रह गया और वहीं मंदिर में ही अपने पत्नी की चरणों में गिर गया और बोला, तुम धन्य हो, वास्तव में तुम्हारे हृदय में सच्चा भाव है ठाकुर जी के प्रति। मैं इतने वर्षों से वृंदावन में हूँ, मुझे आज तक उनके दर्शन नहीं हुए और तेरा भाव इतना उच्च है कि बिहारी जी ने तुम्हें दर्शन दिए, मैं तुम्हें मान गया। तो दोस्तों, आप लोगों को आज की लीला कथा कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी और आपके दिल को आज की कहानी ने छुआ हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि बांके बिहारी जी की इस लीला का श्रवण कर सकें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि प्रतिदिन बांके बिहारी लड्डू गोपाल की लीला कथा हमारे चैनल पर सुन सकें। अगर आपके जीवन में भी हुई हो कोई चमत्कारिक घटना, लड्डू गोपाल की कोई भी लीला जिसे आप सब हमारे साथ शेयर करना चाहते हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। हम आपसे संपर्क करेंगे और उस लीला कथा को सभी भक्तों के साथ अपने चैनल पर शेयर करेंगे। राधे राधे दोस्तों।